तो भाई सोनी पिक्चर ने कुछ महीने पहले एक जोरदार धमाका किया था shaktiman triology का अनाउंस करके। हालांकि उसके बाद लंबे समय के लिए कहीं से भी कोई सा अपडेट नहीं आ रहा था। हाँ, अगर कुछ आया तो वो था बस अफवाह, और जिसके बेस पर काफी लोग मैसेज करके रिक्वेस्ट भी कर रहे थे कि भाई इस टॉपिक पे वीडियो बनाओ या फिर ये क्लियर करो कि ये न्यूज सही है या फिर गलत। अब देखो भाई, अफवाह के बेस पर कोई सा भी वीडियो बना देना हमारे परंपरा, प्रतिष्ठा और अनुशासन के खिलाफ है, इसलिए अफवाहों के बजाय हम उन क्रेडिबल सोर्स पे नजर रखे हुए होते हैं जो आपको 100% एक्यूरेट अपडेट देता है। और आज की इस वीडियो में हम उन्हीं छोटे-छोटे अपडेट्स की बात करेंगे दोस्तों, जो एक्चुअल में काफी इंपॉर्टेंट है, जिसमें न केवल shaktimaan के अपकमिंग फिल्म के बारे में जानने मिलेगा बल्कि और भी दूसरे प्रोजेक्ट के बारे में जानने मिलेगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो मैं हूं आपका होस्ट प्रणय और आप देख रहे हैं high bp tv. तो आने वाले कुछ सालों में Sony picture international production Indian films के लिए बहुत ही ज्यादा हैवीली इन्वेस्ट करने जा रहा है। याद रहे दोस्तों, मैं यहाँ Sony Pictures india नहीं बोल रहा हूँ, मैं यहाँ सोनी पिक्चर इंटरनेशनल प्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ, जिसके अंडर वो वेनम, अमेजिंग spiderman और मॉर्बियस जैसी Superhero फिल्म प्रोड्यूस कर चुका है। वैसे लास्ट टाइम जब इसी के बेस पर मैंने ये फैन थ्योरी वाला वीडियो बनाया था, तब काफी लोगों ने बोला था कि shaktimaan की फिल्म सोनी पिक्चर इंडिया बना रहा है, न कि सोनी पिक्चर इंटरनेशनल। हालांकि वो वीडियो भी मैंने काफी रिसर्च कर और मुकेश खन्ना जी के एक वीडियो के बेस पर बनाया था, जिसमें उन्होंने क्या कहा था आप खुद ही सुन लें।
हमने बहुत कुछ बनाया, अब अब बनने जा रहा है Sony International, not only India, Sony International, जिन्होंने spiderman से लेके बड़े बड़े Superhero.
और अब एग्जैक्टली वही चीज सोनी पिक्चर्स के प्रेसिडेंट सैनफोर्ड ने भी कहा है। उनके मुताबिक सोनी अब इंडिया में इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में हैवीली इन्वेस्ट करने जा रहा है और अब तक उनका एक्सपर्टीज सुपर हीरोज और साईफाई फैंटेसीज में ज्यादा रहा है, इसलिए उन्होंने बिना देरी किए सबसे पहले shaktimaan के राइट्स अपने पास रख लिए और साथ ही ये भी कमिट कर दिया कि इस ट्रायोलॉजी को वर्ल्ड क्लास बनाया जाएगा, जो किसी भी कीमत पर हमारे बाकी सुपर हीरोज की मूवीज से कम ना लगे। shaktimaan के साथ साथ उनकी नजर और भी दूसरे कैरेक्टर्स पर हैं और उनसे डिस्कशन भी चल रहा है। हालांकि इसके बारे में अभी किसी भी तरह का ज्यादा न्यूज आउट नहीं हुआ है कि किसके साथ डिस्कशन चालू है, बट साथ में ये भी जरूर क्लियर किया गया कि सोनी सुपर हीरोज के अलावा और भी दूसरे जॉनरा की फिल्मों में इंटरेस्ट दिखा रहा है। जैसे सोनी ने चेतन भगत के नॉवेल वन इंडियन गर्ल और राम माधवानी के डाइव के राइट्स भी ले लिए हैं, जिन पे काम भी शुरू हो चुका है। वैसे ये तो सारे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की लिस्ट है, पर हाल ही में ही फिल्म मेजर सोनी इंटरनेशनल का काइंड ऑफ पहला आ चुका प्रोजेक्ट है और जिसने काफी पॉजिटिव रिजल्ट भी दिया, जो डेफिनेटली सोनी को बिना डरे आगे बढ़ने का सिग्नल दे दिया है। हालांकि ये अच्छा हुआ कि इस फिल्म का मॉर्बियस जैसा रिजल्ट नहीं आया, नहीं तो पहले फिल्म से ही सोनी अपना बोरिया बिस्तर समेट लेता। खैर वैसे अब तो टॉप बेहतरीन प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में होने के कारण सोनी इंडियन फिल्म मार्केट में अपनी दुकान लंबी समय तक चलाएगा फॉर श्योर। वैसे इस इन्वेस्टमेंट से काफी लोग इसलिए भी नाखुश लग रहे हैं क्योंकि इससे चीज तो वही हुई कि भाई इंडियन फिल्म, इंडियन प्रोडक्शन और इंडियन दर्शक, बट पैसा जाएगा बाहर। तो उसका जवाब है यस, ये थोड़ा तो गलत है पर 100% बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि भाई ग्लोबल मार्केट में अपनी पकड़ बनाने के लिए ग्लोबल पार्टनरशिप भी बहुत जरूरी है और आज के समय में दुनिया भर के प्रोडक्शन हाउस को India में ही ज्यादा अपॉर्चुनिटी नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली आने वाले समय में इस तरह के ग्लोबल पार्टनरशिप या फिर इन्वेस्टमेंट हमें और भी ज्यादा बड़े स्केल पर देखने मिलेंगे, जो ओवरऑल एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के लिए बहुत ही अच्छा साइन है। वैसे आपका ओवरऑल इस इशू पे क्या राय है दोस्तों, हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। और आपको क्या लगता है कि सोनी जैसे इंटरनेशनल प्लेयर जिन्हें लोग जानते ही हैं Superhero फिल्मों के नाम से, क्या वो India में देशी पॉप कल्चर को बूम करेगी या नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स पर दे सकते हैं दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.